पन्ना के सिम्रिया तैसल के तीहरा गाव में पंडित आशुतोष महराज का दिविदर्बार सुल्खों में बना हुआ है। यहां बड़ी संख्या में लोग अपनी समस्या लेकर अर्जी लगाने पहुँच रहे हैं। यह दिविदर्बार करीब दो महिने से लग रहा है। हर्मंगलवार कितनी भीड़ो जाती लगा है। मैं आज यहां आया तिघरा में मुझे पता चला कि यहां हमारे स्री लखन पुसाथ पांडे जी के बालक स्री आस्तोष पांडे जी जो पंजाब में किसी आश्रम में सिक्षा ग्रहां करते रहे। आज दो माहों से यहां भगवार राम जान की मंदर में दरवार लगा रहा है। मैंने देखा यहां काफी संख्या में लोग थे महलाएं फुरुष बच्चे सभी लोग सभी का मानना यह है कि यहां आने से और निश्टित रूप से किसी ना किसी को हर प्रकार से आराम सफलता मिलती है। इसी लोग यहां दरवार में आते और बात भी सब्सक्राइब कि हमारे सनातन धर्म में इतनी सक्ति है। और यह कल जोग है साब जब जब होएं धर्म की हानी बाड़ें असर अधम अभमानी तब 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 दर बिविद सरीरा और हरा हिं कृपा ने दिस जजन पी रहा तो किसी रूप में परमात्मा निश्चत रूप से हम सब की कष्ट हरने के लिए किसी रूप में प्रिगट होते हैं ऐसा मुझे इस दरवार से आज लगाया कोट कचहरी के मुद्धे भी हल किये जाती हां पता चला अभी इसी ग्रामतिगरा में कि कोई मावला था जिसका को कोई पता नहीं था उसके लिए उन्होंने आगामी बोल दिया कि आप 25 तारीक को आप रहा होके आ जाएंगे और बोलो 25 तारीक को ही ने उनका रहाई का आधेश आ गया इससे और लोगों में बहुत विश्वास्त जगा धन्यवाद कार यही है जो यहां भख्त बैटे हैं सभी भख्तों ने यहां बताया है जो भी परिशानी भख्तों कीती सभी हल हुई है जिरको अभी कोई बखार हो दिक्कस सबिस्या हो हमें एक बार जार देंगे पांच मिनट में पून आराम रहेगा यहां दरुआ से यह हमारा यहां राम जार्गी मंदर में कहना है जो भी बर्भक्तों को परिशानी होती है यहां एक मंगलवार आए अगले मंगलवार पूर्ण का काम होता है चाहे कोई सीवी समिस्या हो परिशानी हो सब हर्वान जी महराज संकट बोचन जिलिया धाम राम दरवार तगरा सब की परिशानी हो कोट और जमानती मामले भी आपके द्वारा यहां से नपताए जाते हैं। तो हमको आसी बाद इसलिए हैं करनी सकते हैं। इसलिए हम भक्तों का काम लेते हैं। और रात में ग्यारा से बारा या एक बजी तक हमारा सुन्दरकांड या हनुआन बाहुपपाद या चारीशा का चलता है। आपका नाम हमारा आसुपोस पांडे है। कहां के रहने वाले आपने देखरा कि रहने बाला धन्नवाद